सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधिके। शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तु ते।
मूल निर्गुण शक्ति अर्थात श्री दुर्गा देवी में शक्ति तत्व के सर्व नौ रूप समाये हुए हैं। नौ का आंकड़ा श्री दुर्गा देवी के कार्य करने वाले नौ प्रमुख रूपों का प्रतिनिधित्व करता है। नौ गज की साड़ी के नौ स्तर देवी के कार्य करने वाले नौ रूप दर्शाते हैं। देवी को नौ गज की साड़ी अर्पित करना अर्थात देवी को उनके नौ अंगों सहित प्रकट होकर कार्य करने के लिए आवाहन करना। इस दृष्टि से देवी को छह गज की साड़ी की अपेक्षा नौ गज की साड़ी अर्पित करना अधिक योग्य है। परंतु किसी कारणवश नौ गज की साड़ी अर्पित करना संभव न हो तो छह गज की साड़ी अर्पित कर सकते हैं। देवी को नौ गज की साड़ी अर्पित करने के समान ही विशिष्ट आकार में चोली वस्त्र भी अर्पित करते हैं। समझ लेते हैं। देवी को त्रिकोणीय आकार में चोली वस्त्र अर्पित करने का कारण। त्रिकोण आकार ब्रह्मा, विष्णु एवं महेश इनमें से ब्रह्मा की इच्छा शक्ति से संबंधित है। ब्रह्मांड की इच्छा तरंगों का भ्रमण दाईं से बाईं ओर त्रिकोण आकार में होता है। देवी को चोली वस्त्र अर्पण करते समय त्रिकोण आकार बनाकर अर्पित करने का अर्थ है अपनी आध्यात्मिक उन्नति के लिए आदिशक्ति श्री दुर्गा देवी की इच्छा शक्ति की तरंगें प्रबल कर उनकी कृपा प्राप्त करना। यही कारण है कि देवी को चोली वस्त्र त्रिकोण आकार में अर्पित करते हैं।
भाव जागृत करने वाले देवताओं के सात्विक चित्र संतों के मार्गदर्शनानुसार बनाए देवता के मूल रूप से अधिक मात्रा में मेल खाने वाले चित्र शिव, श्री दुर्गा देवी, श्री लक्ष्मी, श्री गणपति, श्री राम, श्री कृष्ण, हनुमान एवं दत्तात्रेय देवता, इन देवताओं के चित्र विविध आकार में उपलब्ध।